हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Technicalanimallovers में। दोस्तों, आज मैं parrot fish के tank mates के बारे में डिस्कशन करूंगा और इससे रिलेटेड पूरी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूंगा। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर और लाइक कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो मैंने टॉप टेन फिशेस की लिस्ट बनाई है जो parrot fish के साथ ईजिली रह जाती हैं, उन्हीं के बारे में मैं आज डिटेल में डिस्कशन करूंगा। टेंथ पोजीशन पर है एरोवाना फिश। एरोवाना फिश सबसे अच्छी tank mates मानी जा सकती है parrot fish के लिए। जब भी आप एक्वेरियम में एरोवाना फिश ऐड करें तो आप ध्यान रखें कि parrot fish को और एरोवाना फिश को साथ में ऐड करें, इससे आपस में इनकी बॉन्डिंग अच्छी रहती है, एक दूसरे पर अटैक नहीं करती। दोस्तों, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखेंगे कि सेम टाइम इन फिशेस को आपको ऐड करना है, अलग-अलग टाइम ड्यूरेशन में ऐड नहीं करना। अगर ऐसा करते हैं तो ये आपस में फ़ाइट करने लगती हैं। आप रेड चिली एरोवाना को साथ में रख सकते हैं, आप सिल्वर एरोवाना को साथ में रख सकते हैं और हाई बैक एरोवाना फिश को भी आप साथ में रख सकते हैं। ये काफ़ी अच्छे से रह रही हैं, जैसे आप वीडियो में भी देख रहे हैं। अब पोजीशन नाइन के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। तो इस पोजीशन पर मैंने ऑस्कर फिश को रखा हुआ है। आप ऑस्कर की सभी वेराइटी को parrot fish के साथ रख सकते हैं, चाहे वो मैंगो ऑस्कर हो, एल्विनो ऑस्कर हो, टाइगर ऑस्कर हो या नॉर्मल ऑस्कर हो। ये सभी ऑस्कर फिशेस पैरट के साथ ईजिली रह जाती हैं। दोस्तों, इसमें भी आप यही ध्यान देंगे कि जब भी एक्वेरियम में इन फिशेस को आप ऐड करते हैं, at a same time parrot fish और ऑस्कर फिश को ऐड करें तो ये काफ़ी अच्छे से रह जाती हैं। और दूसरी बात ध्यान देने वाली ये है कि आप एक्वेरियम की साइज़ थोड़ी बड़ी रखें, जिससे अपनी टेरिटरी के लिए आपस में फ़ाइट ना करें। ये दोनों चीज़ें अगर आप अपने एक्वेरियम में इम्प्लीमेंट करते हैं तो ये फिशेस काफ़ी अच्छे से रह जाएंगी। अब एट्थ पोजीशन के बारे में डिस्कशन कर लेता हूँ। तो इस पोजीशन पर मैंने प्लेको फिश को रखा हुआ है। इसको सकर फिश भी बोलते हैं, एल्गी ईटर फिशेस भी बोलते हैं। काफ़ी अच्छी फिशेस होती है एक्वेरियम की क्लीनिंग के लिए। कहीं भी एक्वेरियम में अगर एल्गी प्रॉब्लम आ जाती है तो इस फिशेस को इंट्रोड्यूस करते हैं तो आपके एक्वेरियम की एल्गी प्रॉब्लम काफ़ी हद तक कम हो जाती है। ये काफ़ी अच्छी tank mates हो सकती है parrot fish के लिए। जब भी आप इसको एक्वेरियम में ऐड करें तो ध्यान रखें कि थोड़ी इसकी साइज़ बड़ी हो, अगर काफ़ी छोटी होती है तो parrot fish इस पर अटैक करने लगती है। अगर इसकी साइज़ थोड़ी बड़ी हो जितनी parrot fish की है तो ये आपस में काफ़ी अच्छे से रहती हैं और आपस में फ़ाइट भी नहीं करती हैं। सेवन पोजीशन पर मैंने ग्रीन टेक्सास को रखा है। ये अमेरिकन सिकलेट है, नेचर से काफ़ी एग्रेसिव होती है, इसलिए जब भी आप parrot fish के एक्वेरियम में इसको ऐड कीजिएगा तो इसकी साइज़ और parrot fish की साइज़ सेम होनी चाहिए और एक्वेरियम में काफ़ी हद तक हाइट प्लेस भी रखें और एक्वेरियम की साइज़ बड़ी होनी चाहिए। ये अच्छा कॉम्बिनेशन माना जाता है parrot fish का और ग्रीन टेक्सास का। अगर बचपन से ये साथ में रह रही हैं तो एक दूसरे ऊपर अटैक नहीं करती। हाँ, ये जब बड़ी हो जाए तो उस केस में आप ऐड ना करें, जब ये छोटी रहें तभी आप एक्वेरियम में ऐड कीजिएगा। दोस्तों, आप पोजीशन सिक्स के बारे में डिस्कशन कर लेता हूँ। तो इस पोजीशन पर मैंने पाको फिश को रखा हुआ है जो नेचर से काफ़ी एग्रेसिव होती है और इसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों बराबर होती है और पैरेट्स फिश से जस्ट डबल इसकी लंबाई भी बढ़ती है और चौड़ाई भी बढ़ती है। इसलिए आप ध्यान रखें जब भी आप एक्वेरियम में ऐड करें तो जो बेबी साइज़ होती है तो उस टाइम पर आप एक्वेरियम में ऐड करें, बाद में ऐड ना करें क्योंकि पाको फिश पैरेट के ऊपर अटैक कर सकती है।
दोस्तों, मैंने फिफ्थ पोजीशन पर बाला शार्क को रखा है, जिसको silver shark भी बोला जाता है। ये साउथ ईस्ट एशिया में पाई जाने वाली फ्रेश वाटर की मछली है और नेचर से नॉन एग्रेसिव है या कि सेमी एग्रेसिव बोल सकते हैं आप। ये एक्वेरियम में काफ़ी अच्छी लगती है। ये पैरेट की बेस्ट कॉम्बिनेशन मानी जा सकती है, क्योंकि silver shark कभी भी parrot fish के साथ फाइट नहीं करती है और एक्वेरियम में काफ़ी ईजिली रह जाती है। फोर्थ पोजीशन पर मैंने ग्रीन टेरर को रखा है। ग्रीन टेरर अमेरिकन सिकलेट है, जो नेचर से काफ़ी एग्रेसिव होता है। इसको जब भी आप एक्वेरियम में ऐड करते हैं तो ऐड करते समय ध्यान रखें इसकी साइज़ छोटी होनी चाहिए जितनी parrot fish की है, जिससे ये आपस में फ़ाइट ना करें। अगर इनकी साइज़ बड़ी है तब आप एक्वेरियम में बिल्कुल इंट्रोड्यूस ना कीजिएगा, नहीं तो ये आपस में लड़ने लगते हैं। दोस्तों, दूसरी सबसे बड़ी ध्यान देने वाली बात यह है कि इनकी एक्वेरियम की साइज़ आप तीन से चार फीट का रखें और एक्वेरियम में काफ़ी हाइडिंग प्लेस रखें। आप ड्रिफ्ट वुड जैसे चीज़ों का यूज़ कर सकते हैं, आप कोरल रॉक्स का यूज़ कर सकते हैं। इससे होता क्या है कि आपस में अगर ये फाइट भी करती हैं तो एक मछली जाके इसके पीछे छिप जाती है, तो ये एक दूसरे को काफ़ी नुकसान नहीं पहुंचा सकते। थर्ड पोजीशन पर मैंने अपनी फेवरेट टाइगर शार्क को रखा है। देखने में काफ़ी अच्छी लगती है। ये एक ऐसी मछली है कि ये गोल्ड के साथ रह जाती है, ये सिकलेट के साथ रह जाती है, चाहे वो अमेरिकन सिकलेट हो चाहे अफ्रीकन सिकलेट हो, सबके साथ ये ईजिली रह जाती है, इसलिए ये मेरी फेवरेट है। इसको आप साथ में रख सकते हैं। इसकी साइज़ ऑलरेडी करीबन ही दो से तीन इंच इसकी बेसिक साइज़ आती है। इसको आप एक्वेरियम में ऐड कर सकते हैं। ये पैरेट के साथ ईजिली रह जाती है और इसकी साइज़ करीबन चौदह से पंद्रह इंच तक हो सकती है नॉर्मल एक्वेरियम में। अगर बाहर देखा जाए तो इनकी तीन से चार फीट लंबाई हो सकती है। सेकंड पोजीशन पर मैंने शॉर्ट बॉडी फ्लावर हॉर्न को रखा है। इसके पीछे रीज़न ये है कि शॉर्ट बॉडी फ्लावर हॉर्न और parrot fish में काफ़ी सिमिलरिटीज़ पाई जाती हैं। सिमिलरिटीज़ की अगर बात करें तो parrot fish और फ्लावर हॉर्न दोनों मैन मेड फिश है, ये नेचर में नहीं पाई जाती और दोनों का नेचर काफ़ी एग्रेसिव होता है, अपनी टेरिटरी के लिए काफ़ी सेंसिटिव होती हैं। दूसरा रीज़न ये है कि इन फिशेस में आप डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते हैं कि कौन सी फ्लावर हॉर्न फ़िश है, कौन सी parrot fish है। दोस्तों, जब इनकी साइज़ बढ़ने लगती है तो शॉर्ट बॉडी फ्लावर हॉर्न की साइज़ मैक्सिमम तीन से चार इंच तक जाती है, लेकिन parrot fish की जो स्टैंडर्ड साइज़ है वो करीबन आठ से नौ इंच तक जाती है, तब आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। इसलिए जब भी आप एक्वेरियम में ऐड करते हैं तो ये जब इनकी साइज़ छोटी रहे तब आप एक्वेरियम में ऐड करें, और जब इनकी साइज़ बड़ी होने लगे तो आप शॉर्ट बॉडी फ्लावर हॉर्न को निकाल के दूसरे एक्वेरियम में शिफ्ट कर सकते हैं।
दोस्तों, फर्स्ट पोजीशन पर मैंने सेवरम फ़िश को रखा हुआ है। सेवरम की बहुत सारी वैरायटी आती है, देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव दिखती है। आपने कहीं parrot fish का एक्वेरियम देखा होगा, उसमें जो सबसे कॉमन फ़िश आपको दिखेगी वो सेवरम फ़िश होती है। सेवरम फ़िश का नेचर भी कंपेयर टू parrot fish थोड़ा कम एग्रेसिव होता है और इसकी जो लंबाई और चौड़ाई होती है वो लगभग parrot fish के ही जैसी होती है, इसलिए सबसे अच्छी tank mates मानी जा सकती है parrot fish के लिए। दोस्तों, जो मैंने टॉप टेन फिशेस को कवर किया हुआ है, इनके अलावा बहुत सारी ऐसी वैरायटी रहती हैं जो कि parrot fish के साथ रह जाती हैं, जैसे अफ्रीकन सिकलेट हो गई, इसके अलावा
टेम्फाइल बाब हो गई, red tail shark हो गई, रेनबो शार्क हो गई, कैट फ़िश की बहुत सारी वेराइटी आती हैं वो भी रह जाती हैं, सेल्विनी हो गई, इलेक्ट्रिक ब्लू अकारा हो गई, ये भी फिशेस अच्छी tank mates हो सकती हैं parrot fish के लिए। लेकिन मैंने अपने इस वीडियो पर जेंट साइज़ फिशेस को कवर किया हुआ है जो कि parrot fish के साथ रह जाती हैं और एक अच्छी से ग्रोथ करती हैं और अच्छे tank mates हो सकते हैं parrot fish के लिए। तो दोस्तों इसी के साथ आज के वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर और लाइक कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।